Uh, so good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। If you are preparing for civil service examination तो आप इस चैनल से ज़रूर से जुड़ें। इस सेशन के अंदर जनरली we discuss जो एडवांस current affairs है जो uh, आपके पब्लिश होते हैं डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़पेपर और इन सब में, तो that we will that we are discussing. So first है that is lab grown fish के बारे में है। लैब ग्रोन फिश, इस देखो ये न्यूज़ जो है ये आपका इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज़ है। सो फर्स्ट स्टेटमेंट इस कि ये जो है ये लैब ग्रोन है, मतलब किसी लैब के अंदर इसको उपयोग में uh, मतलब इसको कल्टीवेट किया जाता है, कल्चर किया जाता है। जैसे मान लो जनरली जानवर, कोई भी जानवर है उसको मार के और उसका uh, जो फ्लेश है उसका इस्तेमाल किया जाता है, लोग उसको कंज्यूम करते हैं, उसको खाते हैं। But there is also possibility कि लैब के अंदर भी उस चीज़ को ग्रो किया जा सकता है। सो ये लैब ग्रोन है। कल्टीवेटेड फिश का मतलब है कि ये जैसे मान लो कोई कोई भी फ़िश है उसका एक किसी एक सेल को निकाल के और फिर लैब के माध्यम से उसको ग्रो करना और फिर उसको कंज्यूम किया जा सकता है। जो फाइनल प्रोडक्ट है वो पूरा का पूरा जो भी जैसे जैसी फ़िश है वैसे ही फ़िश को रेप्लिकेट किया जा सकता है, सेम टू सेम वैसे ही फ़िश को लैब के अंदर बनाया जा सकता है। तो ये पॉसिबिलिटी है बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से ये चीज़ ईजिली की जा सकती है। सो, यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट इसमें आपका आ, है। आज के समय में क्लोनिंग जैसी टेक्नोलॉजी भी आपका है। सो अगेन इट्स ईजी इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने की जब हम बात आ, करते हैं तो तीनों स्टेटमेंट आपके सही है। नेक्स्ट देखते हैं, आ, Shumang Kumhei के ऊपर ये स्टेटमेंट है जिसे सुमांग लीला भी बोलते हैं। ये माइती ट्रेडिशनल फॉर्म है थिएटर का जो कि मिज़ोरम में परफॉर्म किया जाता है। थिएटर जो है ओपन एयर में आपका चारों तरफ से खुला रहता है। जो रोल है मेनली मेल एक्टर के द्वारा ही प्ले आपका किया जाता है, जो कि इवन ब्यूटीफुल लेडीज़ के रूप में भी अपने आप को जो है ढाल के रखते हैं। सो, यहाँ पे देखो ये जो माइती ट्रेडिशनल है बेसिकली ये अब माइतीस का आ गया तो you should know कि ये मणिपुर के अंदर है। दिस इज़ बेसिकली आपका जो मणिपुर है, मणिपुर के अंदर है। इट्स नॉट लाइक कि it is there in it's not like कि ये आपका मिजोरम के अंदर है। तो पहला तो स्टेटमेंट गलत हो गया, बाकी दोनों स्टेटमेंट सही हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है कि ये जो Shumang Kumhei रिसेंटली न्यूज़ में था तो ये आ, क्या है। तो जैसे यहाँ पे इवन जो फीमेल जो रोल ऑफ मेल कैरेक्टर है that is also played by the role are played by male character some dressed as beautiful ladies. Even the role of male characters are played by female artist in case of female theatre group. तो मतलब यहाँ पे देखो दो भाग में डिवाइडेड होता। थिएटर ग्रुप किस तरीके से है, जैसे मान लो मेल वाला है तो मेल में तो लेडीज़ मेल में लेडीज़ का रोल भी मेल करेंगे, लेकिन अगर मान लो वो फीमेल थिएटर ग्रुप है तो उसमें मेल का रोल भी फीमेल के द्वारा जो है वो आपका किया जाएगा। तो ये खास तौर से कई जो ये ट्रेडिशनल थिएटर्स हैं उस उस समय के राजा महाराजा के टाइम पे आपका इसको परफॉर्म किया जाता था।
एंड लगभग 1895 के समय से ये चीज़ें चल रही हैं। एंड प्रेजेंट डे जो सुमांग लीला है ये कई मोरल वैल्यूज़, यूनिटी, इंटीग्रिटी और आपस में भाईचारा, कैसे फ्रेंडशिप को प्रमोट करना, ये सब चीज़ें जो है इसके अंदर आपको देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट इसमें सही है। तो ये पॉइंट्स आप नोट कर सकते हो, ईजिली नोट कर सकते हो, ठीक है। Let's see the next, ये भी इंडियन एक्सप्रेस का टॉपिक है। Consider the following statement about located, जो आपका it is about statement about, पहले ये located along the Western Ghat in Idukki Ernakulam district of Kerala in India. This is a traditional first national park in Kerala, natural habitat है। कितने स्टेटमेंट इसमें जो है uh, सही हैं, how many statements are correct. तो यहाँ पे देखा जाएगा इराविकुलम नेशनल पार्क के ऊपर है, तो यहाँ पे ये थोड़ा सा अबाउट इराव एर्नाकुलम, मतलब ये नेशनल पार्क के ऊपर ही है, इराविकुलम नेशनल पार्क, इराविकुलम जो नेशनल पार्क है उसके ऊपर ये स्टेटमेंट है। तो इराविकुलम है, तो ये वेस्टर्न घाट के इडुकी उसमें लोकेटेड है एंड फर्स्ट नेशनल पार्क है और नेचुरल हैबिटेट स्नो लिपर्ड का। अब देखो ये कॉमन सी सेंस है कि ये नेचुरल स्नो लिपर्ड का कैसे हो सकता है। तो ये नेचुरल हैबिटेट बेसिकली नीलगिरी तहर का है, ये आपको याद रखना, नीलगिरी तहर का ये नेचुरल हैबिटेट है। तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट सही हैं इस पर, ठीक है। तो ये आपका आंसर होगा, तो इसको नोट कर लो। ये भी the hindu के अंदर है, Eravikulam national park to be shut from February one for calving season of Nilgiri tahr. Next देखते हैं, आ, ये आपका this is linked with snow leopard, पहला साइंटिफिक सर्वे इसका कैरी आउट किया गया था अभी एंड लगभग 718 हैं इसमें अभी नंबर जो स्नो लिपर्ड की बात किया जाए। लद्दाख में सबसे ज़्यादा 477 जो कि जिसमें लीडिंग स्नो लिपर्ड हैबिटेट है भारत में। फिर उसका उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, ये फैक्ट याद रखना है। स्नो लिपर्ड जो है एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आपका जो है वो लिस्टेड है। तो snow leopard basically endangered category में नहीं, स्नो लिपर्ड वनरेबल कैटेगरी के अंदर लिस्टेड है। तो यहाँ पे जैसे कई कैटेगरीज होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपका क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड, वनरेबल, तो ये वनरेबल कैटेगरी के अंदर। तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है। तो यहाँ पे आप फैक्ट याद रखना, ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है, हमें जान जानना है। तो ये पूरा जो नंबर काउंट करने का प्रोसेस है वो 2019 की बात करें, एक्सरसाइज जो है कंडक्ट लाइक की गई थी कंडक्ट 2019 से 2023 तक का जो समय था। एंड यहाँ पे कई सारे मेथड्स भी अपनाए गए एंड यहाँ पे जैसे मान लो कैमरा ट्रैप का भी इस्तेमाल किया गया, they have used what we call it as camera traps, camera traps भी उन्होंने इस्तेमाल किया है। और इवन लाइक काफ़ी हाईएस्ट लेवल का प्रोटेक्शन भी स्नो लेपर्ड को आपका दिया जाता है। ये है। चाइना जो है <laughs> मतलब अगर देखा जाए तो चाइना को कंसिडर किया जाता है कि उसमें हाईएस्ट पॉपुलेशन है इसका एनुअल, बट एग्जैक्ट नंबर नहीं पता है। And across the world wide इनके जो नंबर है ऑलमोस्ट तीन हज़ार से सात हज़ार के आसपास इनके ओवरऑल नंबर है। तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट सही है। तो ये लाइव मिंट की न्यूज़ है। तो देखो बहुत सारे जो जितने भी सोर्सेस हैं ना वहाँ से प्रश्न आपके बनते हैं, आपको बस क्या करना है कि इनको देखना है और नोट्स भी अपने बनाते रहना है। और आज लाइक कल आपका रात को नौ बजे एडवांस current affairs का सिक्सटीन्थ टेस्ट है, सिक्सटीन्थ या सेवनटीन्थ टेस्ट जो शेड्यूल्ड है। अब फ्रिक्वेंसी टेस्ट की बढ़ने वाली है, वीक में दो टेस्ट आपके होते जाएंगे, टोटल पचास टेस्ट हैं। तो ये आप Saurabh Pandey U P S C dot com या फिर Saurabh Pandey C S E app में जाके, Saurabh Pandey C S E app में जो ये टेस्ट सीरीज़ है इसका हिस्सा आप लोग बनना, टेस्ट ज़रूर से दो। तो इसमें ऑलरेडी सोलह पंद्रह सोलह टेस्ट हमारे हो चुके हैं और रिवीजन पी डी एफ भी ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप लोग अपना देखते रहना उसको। ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है, टेस्ट देते रहोगे, आइडिया लगता रहेगा, क्वेश्चंस प्रैक्टिस होती रहेंगी, तो एक मोमेंटम पढ़ाई का बना रहता है। इसको मिस नहीं करना, आलस नहीं करना है, तो ये ध्यान में रखना है। चलो हाँ, अब देख लेते हैं यहाँ पे अल्जाइमर डिजीज़ के ऊपर ये प्रश्न है। अल्जाइमर जो है ये ब्रेन डिसऑर्डर है जिसमें लोग जो है थोड़ा सा उनकी मेमोरी चली जाती है। प्रोग्रेसिव और इर्रेसिव रिवर्सिबल है, मतलब दोबारा से सही नहीं है, इसमें हो सकता है। पहले आपका थोड़ा माइल्ड मेमोरी लॉस होता है, फिर धीरे धीरे बढ़ता चला जाता है। And it is because of the deposition of bacteria in the brain. तो ये आप मतलब हम लोगों ने डिस्कस भी कई बार किया है। ये basically it's not because of the bacteria, यहाँ पे एक स्पेसिफिक प्रोटीन होती है उसके डिपोजिशन की वजह से होती है। उस प्रोटीन का नाम है that is beta beta amyloid नाम की प्रोटीन है। इस प्रोटीन के डिपोजिशन की वजह से ये जो अल्जाइमर की बीमारी होती है। और जैसे जो न्यूरॉन्स प्रेजेंट होते हैं और ये न्यूरॉन्स का जो हमारे ब्रेन को डेवलप करते हैं सारी, तो उसके अंदर जो ये एक प्रकार से ये प्रोटीन का डिपोजिशन आपका होता है और धीरे धीरे डेमेंशिया मतलब भूलने की बीमारी देखने को मिलती है, जिसमें चीज़ों को सोचना, रिमेंबर करना, रीज़न करना। एंड ये जो डिजीज़ है बेसिकली डॉक्टर एलियोस अल्जाइमर जो है उन्होंने फाइंड की थी, जिस वजह से फिर इसका नाम अल्जाइमर डिजीज़ आपका रख रख लिया गया था। और इसे एक और भी प्रोसेस न्यूज़ में रहता है जैसे प्लेग एंड टैंगल्स। तो ये जब स्थिति आती है, जैसे ये जैसे मान लो टैंगल्स, प्लेग और tangles, T N G L E, तो प्लेग और टैंगल जब एक प्रकार से होता है, मतलब जो ये प्रोटीन का डिपोजिशन ब्रेन के अंदर होता है, फिर मेमोरी लॉस जैसी स्थिति बन जाती है। तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट आपका सही है। So medical mystery solve, hormones treatment link to Alzheimer in shocking discovery. तो ये एनडीटीवी के अंदर न्यूज़ है। देखो हर एक आयाम को कवर किया जा रहा है। तो आप लोग ज़रूर से जो है कमेंट करें कब सेशन अटेंड करते हैं at the same point of time, ये ज़रूर से नोट्स और ये सब आप बनाते रहें। नेक्स्ट देखते हैं hybrid vehicles have both the internal combustion engine and an on board ऑन बोर्ड आपका इलेक्ट्रिक मोटर भी उसमें प्रेजेंट आपका है। तो यहाँ पे देखो इसमें आपका नॉर्मल इंजन भी है और इलेक्ट्रिक मोटर भी होता है। इंडिया के इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक मोबिलिटी जो प्लान है ये मेनली बैटरी पर फोकस्ड है, जो कि मेन जैसे मान लो अभी जो इंजन इस्तेमाल होता है उसे हम इंटरनल कंबशन इंजन भी कहते हैं, और लिथियम आयन को कहा जाता है कि ये रिप्लेस कर सकता है इस इंजन की जगह, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। टोटल जो कार्बन एमिशन है इलेक्ट्रिक व्हीकल से वो लगभग 158 ग्राम पर किलोमीटर है, और कंपेयर टू 130 ग्राम हाइब्रिड से अगर कंपेयर अगर किया जाए। आ, उसके बाद जो हाइब्रिड है is at least 60% less polluting है अगर ईवी से कंपेयर किया जाए तो। देखो अगर कम है तो ये it's better कि हाइब्रिड को प्रमोट किया जा सकता है, खासतौर से अगर हम एमिशन की बात करें तो। यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट्स आपके all the three statements are correct, तो इसका भी आंसर क्या होगा, ऑल थ्री होगा। तो ये न्यूज़ अगर आप देखोगे ये इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज़ है, तो देखो सारे न्यूज़पेपर आपके कवर हो रहे हैं, तो यहाँ पे आप लोग को बढ़िया तरीके से इन चीज़ों को नोट करते रहना। नेक्स्ट देख लेते हैं। आ, फिर आप देखोगे with reference to Martand sun temple है। मार्टंड जो सन टेम्पल है हिंदू टेम्पल है जो कि लोकेटेड अनंतनाग है, इन कश्मीर वैली पे लोकेटेड है, जम्मू एंड कश्मीर रीजन की बात करें। एंड ये एट सेंचुरी एडी में डेडिकेटेड टू सूर्या, और जो कि चीफ डेटी है हिंदुइज्म के अंदर, ये मोहम्मद खिलजी के द्वारा डिस्ट्रॉय किया गया था। तो मोहम्मद खिलजी नहीं था, सिकंदर शाह मिरी जो है इसने डिस्ट्रॉय किया था। सिकंदर शाह मिरी, सिकंदर, सिकंदर शाह मिरी इसने जो है डिस्ट्रॉय पूरा किया था। तो ये तो गलत हो गया, बाकी दो स्टेटमेंट सही, तो ओनली टू स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे नेशनल हेराल्ड की न्यूज़ है, तो ये आप देख सकते हो। तो ये देखो बहुत चीज़ें कवर्ड होती हैं। अभी आपका कल हिस्ट्रिकल कंटेक्स्ट में हो गया, तो मार्तंड सन टेम्पल की बात करें। नेक्स्ट देख लेते हैं पेमेंट बैंक, अभी जैसे पेटीएम न्यूज़ में है उस कंटेक्स्ट में है। तो payment banks are new model of banks conceptualised, जो ये है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसका कंसेप्चुअलाइज किया था। क्रेडिट नहीं मतलब लोन और ये सब नहीं दे सकते हैं। ये एक रिस्ट्रिक्टेड डिपॉजिट मतलब ज़्यादा नहीं, कुछ जैसे 2 लाख पर कस्टमर इतना ही डिपॉजिट ले सकते हैं, बट फर्दर इसको इंक्रीज़ किया जा सकता है। पेमेंट बैंक जो है इशू को भी, एटीएम को भी इशू नहीं कर सकते, ना डेबिट कार्ड को भी इशू कर सक-, कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि जो पेमेंट बैंक है they can issue, they can issue ATM card, ATM card ये इशू कर सकते हैं, they can issue ATM card या डेबिट कार्ड है, और ऑनलाइन या मोबाइल बैंकिंग भी आपका कर सकते हैं। Also these banks can not issue, ये जो है लोन इशू नहीं कर सकते हैं, ये जो है लोन को इशू नहीं कर सकते हैं, जो क्रेडिट कार्ड है उसको इशू नहीं कर सकते हैं। क्रेडिट मतलब, क्रेडिट मतलब पैसा देना, क्रेडिट कार्ड जो होता है ना वो उसको इशू नहीं कर सकते हैं। अब करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट जो है ये ऑपरेट किया जा सकता है बैंक के द्वारा। पेमेंट बैंक जो एटीएम और डेबिट कार्ड को भी इशू कर सकते हैं। ऑनलाइन या मोबाइल बैंकिंग कर सकते हैं। भारतीय एयरटेल जो सेटअप है इंडिया पहला, पहला पेमेंट बैंक है जिसका नाम है एयरटेल पेमेंट बैंक का नाम रखा गया। तो यहाँ पे देखोगे तो दो स्टेटमेंट इसमें, पहला और दूसरा स्टेटमेंट आपका सही है। तो फैक्ट्स याद रखना है कि पेमेंट बैंक में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, तो इकोनॉमी का टॉपिक आपके लिए बन जाता है।
तो ये मिंट के अंदर आया है। तो अगेन कोई क्वेरी है तो आप मुझे इस नंबर पे रीच कर सकते हैं। और अभी थर्टी परसेंट ऑफ आज है आपका डिटेल्ड कोर्स जो current affairs का है, जो कि आपका दस फरवरी से शुरू हो रहा है, टेंथ फैब का है। और जो भी इस साल का एग्ज़ाम को मतलब दो हज़ार चौबीस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको मिस नहीं करना। अगर पच्चीस छब्बीस के बियॉन्ड की तैयारी कर रहे हैं तो आपको फिर आप नहीं ज्वाइन करें, सिर्फ चौबीस की जो तैयारी कर रहे हैं उनको ही ज्वाइन करना है। साथ में सी सेट का कोर्स ऑलरेडी आपका शुरू हो चुका है जैन सर के द्वारा, जो कि वन फोर्टी आवर्स का है। तो जिनको आपका सी सेट वीक लगता है तो अपना ज़रूर से उसको भी ज्वाइन करें। सब कुछ आपको Saurabh Pandey U P S C dot com website या फिर Saurabh Pandey C S E app में जाके आपको मिल जाएगा और आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स के अंदर ये सारे सब्जेक्ट्स मैं कवर करूँगा जो कि कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट से होंगे। Hand written notes plus one thousand plus questions भी प्रैक्टिस को आपको दिए जाएंगे। तो आप अपने प्रिपरेशन बढ़िया तरीके से जो हाई क्वालिटी कंटेंट है prelims के लिए वो सारी चीज़ें आपके लिए कवर की जाएंगी जो मेरे द्वारा current affairs कवर किया जाता है। इस ऐप को ज़रूर से डाउनलोड करें और Saurabh Pandey U P S C dot com website पर जाके आपको सारी जानकारी मिल जाएगी और कंटेंट भी आपको काफ़ी अधिक वहाँ पर जाके मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट सेशन के अंदर। Thank you everyone, thank you.